क्या आपने कभी मकान को बनते हुए देखा है? जब मकान की छत ढल रही होती है तो नीचे से सपोर्ट के लिए लकड़ियाँ लगाई जाती हैं कि वो छत गिरे ना। कोई लकड़ी बड़ी होती है, कोई लकड़ी थोड़ी छोटी होती है, किसी लकड़ी को आड़ा लगाया जाता है, किसी लकड़ी को सीधा लगाया जाता है, किसी लकड़ी को एक दूसरे के सपोर्ट से लगाया जाता है। आपने ज़रूर देखा होगा। और वो ऐसा किस लिए किया जा रहा है? क्योंकि वो छत ठीक से बन सके, उसको सपोर्ट मिल सके, वो छत नीचे ना गिरे। लेकिन यदि एक लकड़ी ये कहे कि ये जो छत है वो मेरे ऊपर टिकी हुई है, या कोई एक लकड़ी कहे कि नहीं, मैं इस छत को सहारा नहीं दूँगी, हमें किसी को भी इस छत को सहारा नहीं देना चाहिए, हम एक दूसरे से लड़ सकते हैं, हमें एक दूसरे से लड़ाई करनी चाहिए, तो क्या वो छत बन सकती है? क्या वो छत टिक सकती है बहुत दिनों तक, या वो कमजोर छत हो सकती है? तो आपका उत्तर होगा कि वो छत तो बन ही नहीं सकती। आपको ये बात तो समझ में आती है कि वो छत बन नहीं सकती बिना सपोर्ट से, उसको नीचे से कुछ सपोर्ट देना पड़ेगा। और जब परिवार की बात आती है तब वो परिवार जो ईंट, पत्थर और सीमेंट से कहीं ज्यादा है। एक मकान तो केवल 25 साल, 50 साल, 100 साल में गिर सकता है, लेकिन एक परिवार जो पीढ़ियों तक चलता है और उस परिवार की जो नींव है वो हमारे और आपके पेरेंट्स हैं। उनने उस नींव को, उस बेसमेंट को बड़े प्यार से, बड़े मेहनत से सींचा है, और वो इसलिए कि ये परिवार का जो मकान है वो बहुत लंबे समय तक टिका रहे। लेकिन आज कुछ परिस्थितियाँ अलग हैं। मैं और आप इस चीज को नहीं समझ पा रहे कि ये जो परिवार बना है क्या ये टूटने के लिए बना है? ये जो परिवार बना है इसकी नींव इतनी मजबूत है, लेकिन क्या हम इस परिवार की छत जो बनने जा रही है, क्या हम सपोर्ट नहीं लगा सकते? क्या हम एक साथ चल नहीं सकते? तो हमारे जैसे यंग लोग कहते हैं कि नहीं, हमें तो न्यूक्लियर फैमिली चाहिए। बिल्कुल सही है कि आपकी और मेरी अपनी आवश्यकता है, और आपकी और मेरी आवश्यकता के अनुसार हमें कहीं सर्विस करने जाना पड़े तो न्यूक्लियर फैमिली हो सकती है, लेकिन ज्वाइंट फैमिली की जो भूमिका है वो न्यूक्लियर फैमिली नहीं ले सकती। वहाँ पर एक चाचा है, एक ताऊ है, एक चाची है, एक ताई जी है, एक दादी है, एक दादा है, एक नाना है, एक नानी है। कितने सारे लोग हैं जो उस मकान को बनाने के लिए अपना एक दूसरे का सपोर्ट लगा रहे हैं।
लेकिन एक परिस्थिति और है, जब हम परिवार से जॉब के लिए या अपने किसी कार्य के लिए दूर नहीं हो रहे हैं, बल्कि दूर हो रहे हैं आपकी और मेरी जलन के कारण, आपकी और मेरी ईर्ष्या के कारण। मैं अपने आप को बहुत इंपॉर्टेंट मानता हूं अपनी फैमिली में, इसलिए मैं अलग हूं। ये फैमिली तो केवल मेरे ऊपर निर्भर है। ऐसे विचार आपके मन में भी आते होंगे और ऐसे विचार मेरे मन में भी आते हैं। तो क्या वो विचार सही है? जब मेरा ईगो या आपका ईगो इतना हावी हो जाता है कि हम अपने फैमिली मेंबर्स से बात करना बंद कर देते हैं, क्या ये सही है? हम ये सोचते हैं कि वो मेरे काम आना चाहिए, मैं उसके काम नहीं आऊंगा, और आऊंगा भी तो कब काम आऊंगा? जब वो मेरे काम आएगा। क्या जो प्यार और जो मेहनत से हमारे पेरेंट्स ने उस परिवार को सींचा था, क्या वो प्यार और वो मेहनत हम उसके लिए कर रहे हैं? तो इसका जवाब होगा नहीं। और हम एक सोच लेके बैठे हुए हैं कि वो परिवार मुझसे है, तो मैं कहूंगा जनाब वो परिवार आपसे नहीं है, वो परिवार है तो आप हो। क्या ये सही नहीं है? वो परिवार है तो आप हैं। आपकी जो भी एग्जिस्टेंस है वो उस परिवार के कारण है। आप यदि आज बड़े हैं, आप कुछ आगे बढ़ रहे हैं, आपके पीछे कोई नाम है तो वो उस फैमिली का नाम है। आपका नाम तो बहुत बाद में आया है। लेकिन हम लोग क्या करते हैं, अपने नाम को बनाने के लिए उस फैमिली के एक एक सपोर्ट को तोड़ रहे हैं, और उसका एक सबसे बड़ा रीजन है ईगो। हम झुक नहीं सकते। हम अपनी बात मनवाने के लिए, अपने आप को बड़ा बनाने के लिए झुकना हमने बंद कर दिया है। क्या ये ईर्ष्या, क्या ये जलन, क्या एक दूसरे से ये जो होड़ है, एक दूसरे से आगे बढ़ने का जो कंपटीशन है, वो कम हो सकता है क्या? यदि वो कम हो गया तो जिस नींव को हमारे पेरेंट्स ने बनाया था उसके ऊपर एक बहुत बढ़िया और बहुत एक सुंदर मकान हम लोग बना सकते हैं। और वो मकान ऐसा होगा जो 25 साल या 100 साल नहीं चलेगा। उस मकान की बेसमेंट इतनी मजबूत है कि वो हजारों साल वो मकान बनेगा, वो हजारों साल वो मकान टिका रहेगा। और वो इसलिए कि वहां प्यार है, वहां पर होड़ नहीं है, वहां पर कंपटीशन नहीं है। एक बात जो और भी इंपॉर्टेंट है, केवल जीतने के लिए नहीं खेला जाता। अभी सोसाइटी ये कहती है कि हर खेल जीतने के लिए होता है, लेकिन अपनों से जीता नहीं जाता। अपनों के साथ सपोर्ट में रहकर जीता जाता है, अपनों के साथ रहकर जीता जाता है। और यदि कभी-कभी अपनों से हार भी मिल जाए तो वो भी आपकी जीत हो सकती है। इसलिए थोड़ा झुकना सीखिए, अपने ईगो को मनाना सीखिए, अपने अंदर को समझाना सीखिए कि ये जो परिवार है ना, ये बहुत मेहनत से बनता है और इस मेहनत में थोड़ा सा परिश्रम अपना भी डालकर देखिए, आपकी और मेरी जिंदगी सफल हो जाएगी। अगर आपको ये मेरे विचार अच्छे लग रहे हों तो आप इन विचारों को दूसरों तक भी पहुंचाइएगा, क्योंकि ऐसे विचारों की आज सबसे ज्यादा जरूरत है जब परिवार टूट रहे हैं। और हमारी जिम्मेदारी है कि हम परिवार को टूटने न दें, हम परिवार के साथ रहें। जब तक कोशिश तब तक करें जब तक कि बिल्कुल भी आपके विरोध में कोई चीज ना हो जाए। बल्कि मैं तो यह कहूंगा कि कोशिश करते रहें, थोड़ा सा झुकते रहें, थोड़ा सा प्रेम अपनाते रहें, थोड़ा सा सौहार्द अपनाते रहें, लेकिन उस परिवार के लिए थोड़ा सेक्रीफाइस जरूर करें। आप इस वीडियो को जरूर शेयर करिएगा, क्योंकि इस वीडियो की इस सोसाइटी को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। Thank you.